Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। पॉल गुस्तावे दोरे ये एक फ्रेंच कलाकार थे, रादर आर्टिस्ट थे, और चित्रों के साथ अपने लेखों को और बातों को लिखते थे। ये एनग्रेवर भी थे, यानी लकड़ी के फट्टों पर या प्लैंक्स पर, बोर्ड्स पर खुदाई करके अपने मैसेज को कन्वे करते थे। लकड़ी पे भी करते थे और स्टील पे भी करते थे। और इनका जन्म 1832 ईस्वी में हुआ और सिर्फ इक्यावन साल जिए ये। और इनका जन्म फ्रांस में हुआ था। और जो उन्होंने पहली कहानी अपनी लिखी चित्रों के साथ, वो पंद्रह साल की उम्र पे ही उन्होंने अचीवमेंट किया था। उन दिनों ये बातें थी नहीं, तो इनके इस कंट्रीब्यूशन को बहुत अप्रिशिएट किया गया। फिर वो अपने आर्टिकल्स को भी इलस्ट्रेशंस के साथ, तस्वीरें और ड्राइंग्स के साथ बनाने लगे। और कॉमिक्स, जैसे हम कॉमिक्स पढ़ते हैं, उसमें भी इनका कंट्रीब्यूशन रहा, <clears throat> क्योंकि कॉमिक्स भी एक तौर से तस्वीरों के साथ कहानी बताने वाली बात है। <clears throat> और यूरोप में ये काफी फेमस हो गए थे उन दिनों में। तो इनकी एक घटना थी उनके जीवन में कि वो यूरोप में ट्रैवल कर रहे थे और एक किसी जगह आकर उनको बॉर्डर क्रॉस करना था और बॉर्डर पे उनका पासपोर्ट मांगा गया और उन्होंने देखा कि कहीं उनका पासपोर्ट मिसप्लेस हो गया है, गुम गया है। तो दोरे ने उस पुलिस ऑफिसर को बताया कि शायद आप मुझे जानते हो, मैं Artist Dore हूं। तो ऐसा तो था नहीं उन दिनों के कोई डिजिटल कॉपी दिखा दे या गूगल से दिखा दे, पॉसिबल नहीं था, इंटरनेट का तो सवाल ही नहीं था। तो क्योंकि ये जाना माना था तो पुलिस वाले ने एक बुद्धिमानी का काम किया, बोला कि अगर आप दोरे हो तो आपकी ड्राइंग्स और <clears throat> आपका आर्ट सब जानते हैं, तो सामने जो ये खेत है और जो किसान उसमें काम कर रहे हैं, इस सीन का आप एक ड्राइंग बना के मुझे दिखाइए। तो दोरे ने एकदम पेपर पेंसिल लेकर एक बहुत अच्छा उसने स्केच बना दिया खेत का और जो किसान उसमें काम कर रहे थे। और उसको देखते ही पुलिस ऑफिसर समझ गया कि वास्तव में ये वही दोरे हैं उसके काम को देखकर।
और दोरे की जो आइडेंटिटी थी, पहचान थी, वो उसके काम से स्थापित की गई। दोरे के कामों ने उसके व्यक्तित्व पर मोहर लगाई। और इस कहानी से मैं दो सच्चाई मेरे सामने आती है। पहली तो कि तुम्हारे काम तुम्हारी पहचान है। Prabhu Yishu मसीह का एक बड़ा शिष्य था जिसका नाम योहान था और उसको जेल में डाला गया। हेरोड राजा था, उसने उसको जेल में डाल दिया था। और जेल की जो आ, अकेली कोठरी में उसने काफी समय बिताया और उस अकेलेपन में कई सारे विचार उसको सताने लगे, उसको शक आने लगा, उसका विश्वास कमजोर होने लगा। तो इस योहान के साथ भी इसके <clears throat> कई सारे फॉलोअर्स थे, पीछे चलने वाले थे। तो योहान ने अपने दो शिष्यों को Prabhu Yeshu के पास भेजा और ये बातचीत वहाँ पर हुई। योहान ने बंदीगृह से मसीह के कामों का समाचार सुनकर अपने चेलों को उससे यह पूछने भेजा कि क्या आने वाला तू ही है या हम दूसरे की बाट जोहे। योहान के मन में विचार आया कि जिस मसीहा के बारे में हम सुनते थे, जिस जगत के उद्धारकर्ता के बारे में हम सुनते थे, क्या ये वही है या कोई और होगा? ये सिर्फ शक आ गया था योहान के मन में। तो जब उसके दो शिष्य पहुँचे Prabhu Yeshu के पास, Yeshu ने उत्तर दिया कि जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो वह सब जाकर योहान से कह दो कि अंधे देखते हैं और लंगड़े चलते फिरते हैं, कोढ़ी शुद्ध किए जाते हैं और बहरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाए यानी जिंदा किए जाते हैं और कंगालों को Susamachar सुनाया जाता है। Prabhu Yeshu ने कहा, जो तुम देख रहे हो, जो मेरे द्वारा कार्य हुए हैं, वो जाके योहान को बता दो। क्योंकि ये लोग मानते थे विशेषकर कि जब मसीहा आएगा तो कोढ़ियों, कोढ़ियों को शुद्ध कर देगा। कोढ़ का कोई इलाज नहीं था उन दिनों में। तो ना केवल वो, प्रभु कहता है बाकी सब कामों को देखो।
मृतक जिंदे किए जाते हैं, अंधे देखने लगे, लंगड़े चलने लगे। ये बातें जाकर योहान को बताओ, क्योंकि योहान को मालूम था ये बातें भविष्यवाणी में थी कि मसीहा जब आएगा तो ऐसे कार्य पूरे करेगा। यानी Prabhu Yishu उसको यह कह रहा था, अगर तेरे मन में शक आता है तो जो कार्य मैंने किए हैं उनको देख और विश्वास कर। योहान की पुस्तक में नौ अध्याय में Prabhu Yishu मसीह एक जन्म से अंधे को चंगा करता है, उसको दृष्टि देता है। तो घटना ऐसे होती है कि चेले पूछने लगते हैं Prabhu Yishu से, प्रभु क्यों ये अंधा क्यों है? जन्म से अंधा है, क्या इसने पाप किया या इसके मां बाप ने पाप किया? वो लोग ये भी मानते थे कि बच्चा जब मां के पेट में होता है तब भी पाप कर सकता है, इसलिए उन्होंने पूछा कि अंधा क्यों जन्मा? खैर, Prabhu Yishu ने कहा, ना इसके पाप के कारण, ना इसके मां बाप के पाप के कारण, लेकिन ये इसलिए अंधा है ताकि परमेश्वर की महिमा इसमें प्रकट हो, परमेश्वर के पुत्र को महिमा मिले। तो Prabhu Yishu मसीह ने जो भूमि की मिट्टी थी उस पर थूका और मुलायम मिट्टी बनाई और फिर इस अंधे के आंखों की दोनों जगहों पर लगा दिया और उसे कहा, जो पास में कुंड है, पानी का तालाब है, सिलोम जिसका नाम था, वहां जाके अपनी आंखों को धोआ। और वो गया और जब उसने आंख धोई तो वो देखने लगा। कुछ Bible स्कॉलर ये मानते हैं कि जो मिट्टी Prabhu Yishu ने लगाई उस मिट्टी से प्रभु ने उसकी, क्योंकि ऐसा मानते थे कि शायद इस व्यक्ति की आंखें ही नहीं थी। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, अंधे होते हैं लेकिन आंख होती है, आप बाकायदा उनकी आंख और जो आंख पे आई बॉल होता है वो सब दिखता है, लेकिन उनको दृष्टि नहीं होती। आंखें होती है परंतु दृष्टि नहीं होती। तो किसी का यह भी मानना है कि इस आदमी के आंखें ही नहीं थी। तो यह विश्वास किया जाता है किसी स्पेसिफिक Bible स्कॉलर के द्वारा कि प्रभु ने उस मिट्टी से उसकी आंख बना दी उसी टाइम और वो देखने लगा, है ना। उसके, क्योंकि वो सृष्टि करता है, उसके जब गतसमनी के बाग में किसी ने, उसके एक शिष्य ने गुस्से में आके किसी का कान काट दिया, तो प्रभु ने उस व्यक्ति के कान को ठीक कर दिया उसी समय और अपने चेले को समझाया कि ये तरीका सही नहीं है। तो जब प्रभु ने इस अंधे की आँखें बना दी या इसको दृष्टि दी, जो भी हो हमें बहुत क्लियर नहीं मालूम है, मैंने तो सिर्फ आपको एक विचार बताया। तो ये देखने लगा, है ना, और सब अचंभित हुए कि जन्म से अंधा कैसे देखने लगा। लेकिन उस समय के जो धर्म गुरु थे वो Prabhu Yeshu से वैसे ही ईर्ष्या करते थे और उन्होंने इस अंधे, जो पहले अंधा था, इसको पकड़कर इससे बुलवाना चाह रहे थे कि नहीं नहीं, इसका कोई योगदान नहीं है, ईश्वर ने किया है, Yeshu ने नहीं किया, ईश्वर ने किया। बहुत सारे लोग दुनिया में ईश्वर को मानने को तैयार तैयार हो जाते हैं, ईश्वर को, भगवान को, गॉड को, खुदा को, लेकिन Prabhu Yeshu को मानने में बहुत दर्द होता है लोगों को। मुझे नहीं मालूम क्यों। Prabhu Yeshu को जब देखते हैं तो एक भी उसमें फॉल्ट नहीं पाते, एक भी। Prabhu Yeshu ने खुद चैलेंज किया, तुम में से कौन, उन धर्म गुरुओं को ही उस समय के, और आज भी चैलेंज करता है, तुम में से कौन मुझे पापी साबित कर सकता है। तो इन धर्म गुरुओं ने उस पहले जो अंधा था उसको पकड़ लिया और कहने लगे कि हमें नहीं मालूम ये आदमी कौन है, परंतु इस मनुष्य को नहीं जानते कि कहां का है। वो उस व्यक्ति को कहने लगे। तो उस पहले जो अंधा था उसने कहा, उसने उनको उत्तर दिया, ये तो अचंभे की बात है कि तुम नहीं जानते कि कहां का है, तो भी उसने मेरी आँखें खोल दी। हम जानते हैं कि परमेश्वर पापियों की नहीं सुनता, परंतु यदि कोई परमेश्वर का भक्त है और उसकी इच्छा पर चलता है तो वह उसकी सुनता है। जगत के आरंभ से यह कभी सुनने में नहीं आया कि किसी ने भी जन्म के अंधे की आँखें खोली हो। ये अंधा व्यक्ति जो भीख मांगा करता था, इसकी भी कॉमन सेंस कहती थी कि ये बात कभी किसी ने नहीं सुनी, ना किसी के साथ हुआ कि जन्म से अंधा उसने आँखें पाली, रोशनी पाली। Prabhu Yeshu के कार्य ने उसके व्यक्तित्व को, उसके पहचान को उस पर मोहर लगाई। फिर ये व्यक्ति रियलाइज करता है कि वास्तव में यही हमारा मसीहा है और उसने उसकी आराधना की। Prabhu Yeshu के कार्य सबूत देते थे कि वो वास्तव में परमेश्वर है। दूसरी जो चीज पता चलती है कि जैसे आम हमारे जीवन में एक पासपोर्ट के बिना, कागजात के बिना व्यक्ति को रोक दिया जाता है एक देश से दूसरे देश में जाने से, तो वैसे ही परमेश्वर के राज्य के लिए भी हमें पासपोर्ट की आवश्यकता है। क्या आपके पास कोई योग्यता है? क्या आपका जन्म एक कुलीन परिवार में हुआ है? नोबल बर्थ है आपका? क्या आप बहुत धनी परिवार में पैदा हुए हैं? क्या आप बहुत दिखने में अच्छे हैं, बहुत स्मार्ट है, हैंडसम है, ब्यूटीफुल है? क्या आप बहुत एजुकेटेड है, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, पीएचडी है? क्या आप बहुत टैलेंटेड हैं? क्या आपका समाज में बहुत अच्छा नाम है? क्या पूरी दुनिया आपको जानती है? क्या बहुत बड़ा बैंक बैलेंस है आपके पास? बहुत सोना है घर में? क्या अपने आपको बहुत धार्मिक समझते हो? बहुत धर्म के काम किए हैं, बहुत गरीबों को खाना दिया है, बहुत चींटियों को भी खाना दिया है? तो मैं माफी चाहता हूं, इनमें से कोई भी योग्यता जो आप सोचते हो ये योग्यता है, आपको स्वर्ग में नहीं पहुंचाएगी, एक भी नहीं। पासपोर्ट अगर आपको चाहिए स्वर्ग का, तो उसका उत्तर है योहान तीन अध्याय की तीन वचन में। Yeshu ने एक धर्मगुरु को जो खोजी था सच्चा, उसको उत्तर दिया कि मैं तुझसे सच सच कहता हूं, यदि कोई नए सिरे से ना जन्मे तो परमेश्वर का राज्य देख नहीं सकता। नया जन्म पासपोर्ट है, नया जन्म। और यह नया जन्म साधारण रीति से, सच्चे हृदय से, अपने पापों से पछताप करके और Prabhu Yishu पर विश्वास करके एक व्यक्ति पाता है। जब एक पापी अपने पापों को मानता है और परमेश्वर की सहायता से उन पापों को छोड़ देता है, वो परमेश्वर की दया पाता है, नया जीवन पाता है, उद्धार पाता है और परमेश्वर उसको योग्य बनाता है कि वो स्वर्ग में आ सके। हमारी योग्यता नहीं है, है ना? पापी व्यक्ति नहीं आ सकता पवित्र परमेश्वर के सामने, लेकिन Prabhu Yishu का लहू हमें शुद्ध करता है जब हम विश्वास करते हैं। उसका लहू ही हमारी योग्यता है, हमारा पासपोर्ट है जो हमें नया जन्म देता है। तो आज ही Prabhu Yishu पे विश्वास कीजिए, उससे प्रार्थना कीजिए। Prabhu Yishu आपको आशीष दे।